हेलो फ्रेंड्स, मैं Anand Sain एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर फिजिक्स की क्लास में। लास्ट क्लास में हमने चर्चा की थी एक bar magnet के कारण एक्सियल लाइन और इक्वेटोरियल लाइन यानी कि अक्ष और निरक्ष पर magnetic field की इंटेंसिटी की, वो हम चर्चा कर चुके हैं। आज कुछ टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे। एक bar magnet जो है, एक डाइपोल जो है, मैग्नेटिक डाइपोल जो है, उसको uniform magnetic field में रखें, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखें तो उस पर कितना बल काम करेगा, कितना बलाघूर्ण काम करेगा, कितना force होगा, कितना torque होगा। अगर torque काम करता है तो उसको डिस्प्लेस करने में work done कितना होगा, कितना काम करेंगे, विस्थापन में कितना काम होगा उस बलाघूर्ण के द्वारा, उस torque के द्वारा। तो इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ें उससे पहले सारे वीडियो, सारे नोटिफिकेशन आपके पास टाइम से पहुंचे, इसलिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। आज का पहले टॉपिक पर चर्चा करते हैं, चलते हैं आगे। पहला टॉपिक है, अपने को force निकालना है, torque निकालना है एक bar magnet पर। bar magnet या जो भी magnet हो, एक मैग्नेटिक डाइपोल होता है, अगर वो एक uniform magnetic field में रखा हो। इलेक्ट्रिक फील्ड हमने पढ़ा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, विद्युत बल रेखाएं हमने पढ़ी। यूनिफॉर्म फील्ड को कैसे दिखाते हैं, ये magnetic field लाइंस है, सेम वैसे ही चलेगा। अगर magnetic field लाइंस सेम बराबर डिस्टेंस पर सेपरेट हो, सेम लेंथ का हो और सेम डायरेक्शन वाली हो, पैरेलल लाइंस हो, तो वो एक uniform magnetic field को प्रेजेंट करती हैं। तो ये बल रेखाएं, ये चुंबकीय बल रेखाएं हैं, सम सेम डिस्टेंस पर हैं, पैरेलल हैं और सेम डायरेक्शन की हैं, डायरेक्शन सेम है। इसका मतलब ये एक uniform magnetic field को दिखा रहा है। ये एक bar magnet है एनएस, इसकी इफेक्टिव लेंथ अपन एज्यूम कर लेते हैं कि जो इसकी प्रभावी लंबाई है, इसकी जो इफेक्टिव लेंथ है दोनों पोल्स के बिटवीन जो डिस्टेंस होता है, ये स्मॉल एल है, ये इसका इफेक्टिव लेंथ है। ये इसका नॉर्थ पोल, ये इसका साउथ पोल। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि magnetic field इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है एफ ओवर एम। अब हमारे पास magnetic field है, ये uniform magnetic field है बी, बी हमारे पास है, ये दोनों आपके पास पोल्स हैं, मान लेते हैं इसकी magnet की जो पोल स्ट्रेंथ वो है स्मॉल एम। दोनों पोल्स इस uniform magnetic field में रखे हैं, तो इसके अकॉर्डिंग बी आपके पास, एम आपके पास, तो force काम करेगा F is equals to M B. North pole के बारे में हम जानते हैं, उस पर जो force काम करता है वो होता है आपके पास फील्ड की डायरेक्शन में। साउथ पोल पर जो force काम करता है वो magnetic field के अपोजिट। तो ये नॉर्थ पोल है, इसके अकॉर्डिंग इस पर force होगा F is equals to M B.
इसके अकॉर्डिंग डायरेक्शन होगा magnetic field के लिए, उसकी डायरेक्शन में। तो मतलब सबसे पहले नॉर्थ पोल पर इस magnetic field के कारण हमने force निकाला है। क्या होगा? F is equals to M B, magnetic field intensity या चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के जो परिभाषा है उससे, ठीक है। डायरेक्शन कहाँ होगा इसका? बी के अलोंग, चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा में, यानी कि अलोंग टू बी, ठीक है। अगर साउथ पोल की बात करें, साउथ पोल है, इस पर force होगा आपके पास कितना? F is equals to M B, magnitude यही होगा, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी? साउथ पोल है उसके अपोजिट, magnetic field के अपोजिट, एम बी है अपोजिट टू बी, चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत। अब इन दोनों force में क्या स्पेशलिटी है? इन दोनों बलों में विशेषताएं दिख रही हैं, दोनों के मैग्नीट्यूड सेम है, परिमाण सेम है, डायरेक्शन अपोजिट है, पैरेलल हैं, लेकिन इनके वर्किंग पॉइंट कैसे हैं, इनके कार्यकारी बिंदु अलग-अलग हैं, कोलीनियर हैं, एक ही रेखा के अनुदिश काम कर रहे हैं, एक ही लाइन के अलोंग काम कर रहे हैं, लेकिन वर्किंग पॉइंट अलोंग है। तो रिजल्टेंट force दोनों बैलेंस करेंगे एक दूसरे को, तो रिजल्टेंट force परिणामी बल होगा जीरो। यानी कि जब एक bar magnet को, एक डाईपोल को, मैग्नेटिक डाईपोल को सम, समरूप चुंबकीय क्षेत्र में, uniform magnetic field में रखते हैं, तो उस पर परिणामी बल रिजल्टेंट force होगा जीरो। लेकिन यहां आपके पास एक ही पॉइंट पर ये काम नहीं कर रहे हैं, इनका वर्किंग पॉइंट, इनका कार्यकारी बिंदु अलग है, इसलिए दोनों मिलकर के एक पेयर बनाएंगे, force का पेयर बन जाएगा, जिसको हिंदी में बल युग्म बोलते हैं, बल युग्म डेवलप हो जाएगा। वो force पेयर, वो कपल जो आपके पास क्रिएट हुआ है, वो मिलकर के एक torque डेवलप करेगा, एक बलाघूर्ण उत्पन्न करेगा, यानी कि एक बलाघूर्ण उत्पन्न होगा। और बलाघूर्ण torque जो काम करता है वो रोटेशनल मोशन में, एंगुलर मोशन में काम करता है, तो वो torque इसको रोटेट करेगा। ये आपके पास bar magnet, अगर torque काम करेगा, एक force यहां इधर, एक force यहां, तो वो torque इसको आपके पास रोटेट करेगा, और रोटेट करके क्या करेगा, फील्ड की डायरेक्शन में, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में लाने का प्रयास करेगा। तो वो अपने को निकालना है, यानी कि force जीरो हो गया लेकिन torque काम कर रहा है। और torque का बलाघूर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, force इनटू दोनों force के बिटवीन परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यानी कि बल इनटू बलों के बीच की लंबवत दूरी। तो force कितना है, F, दोनों ये और ये इनके बिटवीन परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है, इसको हमने आगे बढ़ा दिया और यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, लंब ड्रॉ कर दिया है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया एन ए, एन ए लिखा है। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल ये थीटा एंगल पर रखा हुआ है bar magnet, तो यहां भी ये थीटा होगा। जब ये थीटा है तो एक राइट एंगल ट्रायंगल, तो यहां से इस साइड का वैल्यू निकालना है तो ये साइन थीटा से निकलता है, तो इस ट्रायंगल से साइन थीटा का वैल्यू निकाल लेते हैं। साइन थीटा क्या होगा, क्या होता है, परपेंडिकुलर ओवर ये साइड, एच, तो यहाँ N A over N S, N S का वैल्यू आपके पास कितना है एल, तो एन ए का वैल्यू आ गया एन एस साइन थीटा, तो एन ए आ गया एल साइन थीटा। तो यहाँ से आपके पास इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस एन ए का वैल्यू आ गया, इसको वैल्यू डाल देते हैं इक्वेशन थर्ड में, तो torque आ गया F L sine theta. F का वैल्यू है आपके पास एम इंटू बी, तो यहाँ रख दिया M into B into L sine theta, L इसके साथ एडजस्ट कर दिया है क्योंकि ये bar magnet जो है इसके लिए डाइपोल मोमेंट, डाइपोल मोमेंट का डेफिनेशन होता है किसी भी एक पोल की, magnet के पोल की पोल स्ट्रेंथ और इफेक्टिव लेंथ, इफेक्टिव लेंथ इसका है स्मॉल एल, ये आ गया एम एल, यहाँ भी लिखा हुआ है मैंने। तो इस bar magnet का जो मैग्नेटिक मोमेंट है, जो चुंबकीय आघूर्ण है, जो बाय आपके पास डाइपोल मोमेंट है, वो होगा एम एल। तो ये बन गया एम बी साइन थीटा। तो ये है आपके पास किसका वैल्यू, एक bar magnet, एक मैग्नेटिक डाइपोल जब uniform magnetic field में समचुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर रिजल्टेंट force होगा जीरो, कोई force काम नहीं करेगा, लेकिन उन दोनों पोल्स पर जो force काम कर रहे हैं उनका कार्यकारी बिंदु, उनका एक्टिंग पॉइंट अलग-अलग होने के कारण मिलकर के एक torque डेवलप कर देते हैं, एक बलाघूर्ण उत्पन्न करते हैं, जिसके कारण वो इसको रोटेट करेगा, रोटेट करने की कोशिश करेगा और फील्ड की डायरेक्शन में लाने की कोशिश करेगा। और उसकी वैल्यू कैलकुलेट की हमने, वो आ गया है एम बी साइन थीटा, जहां एम है इस bar magnet का, इस डाइपोल का, इस द्विध्रुव का चुंबकीय आघूर्ण मैग्नेटिक मोमेंट, और बी magnetic field intensity है, थीटा वो एंगल है जिस एंगल पर इस bar magnet को रखा गया है। ठीक है, तो यहां से और आगे चलते हैं। अगर bar magnet, ये जो bar magnet है थीटा ऐसे ना रखकर थीटा एंगल पर इस एंगल पर होता, यानी कि ये फील्ड का डायरेक्शन और bar magnet ऐसे रखते, ये नॉर्थ और ये साउथ, तो क्या होता थीटा जीरो, थीटा जीरो तो एम और बी पैरेलल हो गए, एक ही डायरेक्शन में है, तो साइन थीटा कितना होगा जीरो, साइन थीटा जीरो, तो यहां से बलाघूर्ण कितना होगा, torque कितना होगा जीरो। यानी कि जब bar magnet magnetic field के अलोंग उसके डायरेक्शन में रखा जाता है, उसके समांतर रखा जाता है, तो उस पर कोई बलाघूर्ण काम नहीं करेगा, ना बल काम करेगा ना बलाघूर्ण, ना force होगा ना torque होगा। अब बात करते हैं दूसरी कंडीशन की। अगर आपके पास ये magnetic field का डायरेक्शन, बी का डायरेक्शन, और bar magnet को ऐसे रख देते हैं उसके परपेंडिकुलर, ये नॉर्थ ये साउथ, दोनों force काम करेंगे, एक इधर एक इधर, परपेंडिकुलर है, थीटा 90, परपेंडिकुलर, तो साइन थीटा कितना होगा यहां से? वन, साइन थीटा वन, तो torque कितना होगा? एम बी, यानी कि ये अधिकतम इस कंडीशन में उस पर अधिकतम बलाघूर्ण काम करेगा। यानी कि जब bar magnet magnetic field के परपेंडिकुलर रखा जाता है तो उस पर जो बलाघूर्ण काम करेगा वो मैक्सिमम। यानी कि जब यूनिफॉर्म फील्ड में रखते हैं तो सिर्फ force जीरो है, force जीरो का मतलब वहां कोई ट्रांसलेशन मोशन या स्थानांतरणीय गति नहीं होगी, सिर्फ बलाघूर्ण काम कर रहा है तो वहां रोटेशनल मोशन यानी कि कोणीय गति होगी। अगर ये फील्ड नॉन यूनिफॉर्म होता, असमरूप होता, तो वहां पर force जीरो नहीं होता, क्योंकि बी का वैल्यू बदलता, force नहीं आता जीरो, दोनों force की वैल्यू अलग अलग होती, रिजल्टेंट force जीरो नहीं होता, परिणामी बल बचता कुछ, तो वहां ट्रांसलेशन मोशन स्थानांतरण गति भी होती और ये गति भी होती रोटेशनल मोशन। समरूप क्षेत्र में सिर्फ force काम नहीं कर रहा है, बलाघूर्ण काम कर रहा है, सिर्फ रोटेशनल मोशन। असमरूप क्षेत्र नॉन uniform magnetic field है तो वहां एफ भी होगा और torque भी होगा, बल भी होगा, बलाघूर्ण भी होगा, तो वहां आपके पास स्थानांतरण के साथ साथ रोटेशनल मोशन भी होगा। तो ये जनरल बात, आगे चलते हैं। अब बात करते हैं जब इस पर बलाघूर्ण काम कर रहा है, अगला टॉपिक इसी से आगे चलते हैं। अगला टॉपिक है इस पर जो torque काम किया वो इसको रोटेट करेगा, तो रोटेट करने में, रोटेशनल मोशन में कितना work done होगा, कितना कार्य होगा, तो देखते हैं आगे। तो अगला टॉपिक है चुंबकीय द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य समरूप चुंबकीय क्षेत्र में। Work done in rotating a magnetic dipole in uniform magnetic field. अभी आपने देखा torque काम कर रहा है, torque ये है एम बी साइन थीटा भी आपने निकाला है, ये इसको रोटेट करेगा, रोटेट करेगा, रोटेट करेगा तो आपके पास कोई work done होगा। अब work done होगा तो कैसे, हमारे पास force होता है तो force है तब work done का फॉर्मूला होता है W is equals to F dot D R. अगर थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट, अल्प डिस्प्लेसमेंट डी आर करें तो इतना work done होता है, लेकिन यहां रोटेशनल मोशन है तो उसके अकॉर्डिंग डी डब्ल्यू, force की जगह torque, यहां लीनियर डिस्प्लेसमेंट रेखीय विस्थापन होता है रेखिक गति में, यहां कोणीय गति है, एंगुलर मोशन है तो यहां आएगा d theta, torque d theta, ठीक है। अगर एक ही डायरेक्शन में हो तो इसको जनरली लिख सकते हैं D W is equals to torque d theta. ये जनरल चीजें हैं हमारे पास, यानी कि आपके पास जो जनरल कंसेप्ट तैयार हुआ है रोटेशनल मोशन में, अगर small angle d theta displace किया जाए, अल्प कोण डी थीटा से रोटेट किया जाए तो जो work done होगा वो होगा torque डी थीटा, यहां से अकॉर्डिंग। तो हम यही बोल रहे हैं कि पहले ये रोटेट करेगा, हम मान लेते हैं इसको पहले बहुत कम, ये torque, ये बलाघूर्ण इसको बहुत कम, हल्का सा थीटा एंगल रोटेट कर रहा है, तो work done क्या होगा, torque डी थीटा। अब हमको ये देखना है कि आपको फिक्स कर दिया कि ये यहां था, थीटा वन एंगल पर, यहाँ से इस एंगल पर लेके जाना है थीटा टू एंगल, यानी कि इस torque के द्वारा, इस बलाघूर्ण के द्वारा जो आपके पास bar magnet है, डाईपोल है, छड़ चुंबक है, द्विध्रुव है, उसको थीटा वन एंगल से थीटा टू एंगल तक घुमाना है, रोटेट करना है। तो टोटल work done कैसे निकालते हैं, physics में सीख चुके हैं। अगर dW है तो W कैसे निकलेगा, इंटीग्रेशन से, तो यहाँ इंटीग्रेशन कर देंगे टोटल work done के लिए, लिमिट थीटा वन से थीटा टू, तो आपके पास dW, dW का वैल्यू आपके पास है torque d theta, torque का वैल्यू आपके पास है, चाहे तो हम इसको आगे चला सकते हैं, dW का value integration torque d theta, theta one to theta two, torque का वैल्यू आपके पास M B sine theta, M B constant है, बाहर आ गया, थीटा का वेरिएबल साइन थीटा है, limit theta one to theta two d theta, sine theta का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस थीटा, माइनस बाहर निकाल दिया अगले स्टेप में, upper limit cos theta two, cos theta two minus lower limit cos theta one, minus अंदर लेके जा रहे हैं cos theta one minus cos theta two. तो ये work done है आपके पास अगर uniform magnetic field में bar magnet को ये torque रोटेट करेगा कोणीय position, angular position theta one से थीटा टू तक, तो work done होगा M B cos theta one minus cos theta two. और आगे चलते हैं, लेकिन जनरली बात होती है ये theta equals zero, theta equals zero पर ना torque काम करता है। जब आपके पास थीटा इक्वल्स जीरो हो तो torque भी जीरो होता है, force भी जीरो होता है। ये स्टेट इक्वलिब्रियम साम्यावस्था कहलाती है। मतलब bar magnet की वो स्टेज जब उस पर ना तो कोई बल काम करे, ना बलाघूर्ण काम करे, ना force हो ना torque हो, तो वो उसकी इक्विलिब्रियम स्टेट है। अगर इक्विलिब्रियम स्टेट थीटा जीरो पर होती, यहाँ से, यहाँ से थीटा एंगल पर लेकर जाना है या नीचे लेके जाना है थीटा एंगल पर, इक्विलिब्रियम से थीटा एंगल तक डिस्प्लेस करना है, तो work done इक्विलिब्रियम में थीटा वन जीरो और थीटा टू आपको बोल दिया थीटा, तो साम्यावस्था से इक्विलिब्रियम से एंगुलर पोजीशन थीटा तक डिस्प्लेस करें तो work done यहीं से थीटा वन को थीटा आपके पास जीरो कर देंगे और थीटा टू को थीटा, तो work done क्या आएगा M B cos zero minus cos theta, तो total work done M B cos zero का value one minus cos theta. तो ये work done है एक bar magnet को, छड़ चुंबक को, एक चुंबकीय द्विध्रुव को उसकी साम्य अवस्था से इक्विलिब्रियम से थीटा पोजीशन तक डिस्प्लेस करने में। अब पर्टिकुलर बात, अगर उसको साम्य अवस्था से उसकी इक्वलिब्रियम से 90 तक डिस्प्लेस करें तो डायरेक्ट यहीं से कर सकते हैं। अगर यहाँ से चाहें तो एक जीरो होगा और एक 90 यहाँ से करते हैं तो ये फिक्स है 90 तक, तो थीटा को 90 से डिस्प्लेस कर देंगे तो work done क्या होगा, cos 90, cos 90 zero, तो बचा क्या W is equals to M B. मतलब bar magnet को उसकी साम्य अवस्था, उसकी इक्विलिब्रियम से 90 डिग्री तक डिस्प्लेस करेंगे तो जो work done होगा वो होगा सिर्फ m इंटू बी के इक्विवेलेंट। अगर बात करें उसको साम्य अवस्था से 180 तक डिस्प्लेस करें, यानी कि यहां है ये इक्विलिब्रियम, यहां से इसको यहां तक डिस्प्लेस करें, डायरेक्शन अपोजिट कर दें तो work done इसी से थीटा को 180 से रिप्लेस करेंगे, कोस 180 का वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन इंटू माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस वन, तो वन प्लस वन टू, तो ये हो गया टू एम बी। मतलब एक bar magnet को uniform magnetic field में जो रखते हैं तो उस पर जो torque बलाघूर्ण काम करता है वो उसको रोटेट करेगा। उसको रोटेट करने में एक पोजीशन थीटा वन से थीटा टू तक ले जाने में work done होगा M B cos theta one minus cos theta two. अगर बात करें उसकी इक्विलिब्रियम साम्यावस्था से थीटा पोजीशन लेके जाएं तो उसका work done होगा M B one minus cos theta. अगर बात करें इक्विलिब्रियम साम्यावस्था से 90 तक डिस्प्लेस करें तो work done होगा एम बी, और 180 तक डिस्प्लेस करने की बात करें तो work done होगा टू एम बी। ठीक है, मतलब आपको पोजीशंस फिक्स कर दे, वो बोल दे कि यहां से यहां तक, तो आप जनरली सिर्फ इस फॉर्मूले को यूज करके आपके पास कैलकुलेशन कर सकते हैं, डिटर्मिनेशन कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं कि आपका आंसर क्या होगा। तो ये जनरल बातें, एक bar magnet को uniform magnetic field में रखने पर force क्या होगा, torque क्या होगा, उसको रोटेशन करने में कितना work done होगा, वो आगे चर्चा कर देंगे। इसी टॉपिक पर अगली क्लास में हम चर्चा करेंगे कि एक uniform magnetic field में bar magnet को रखें तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, मैग्नेटिक पोटेंशियल एनर्जी, चुंबकीय स्थितिज ऊर्जा, लेकिन वो अगली क्लास में चर्चा करेंगे। लेकिन दोबारा से बोल देता हूँ, सारे वीडियो सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलें, इसलिए सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें। अगली क्लास में फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।